पांच सूत्रीय मांगों को लेकर 102 महतारी एक्सप्रेस के कर्मचारी बुधवार को अनिश्चितकालीन आंदोलन पर चले गए, जिससे प्रसूताओं को लाने ले जाने में काफी असुविधा का सामना स्वजनों को करना पड़ रहा है। सरगुजा जिले में तेरह महतारी एक्सप्रेस संचालित है, जिसमें लगभग बावन कर्मचारी काम करते हैं। कर्मचारियों का कहना है कि 102 महतारी एंबुलेंस सेवा की नई सेवा प्रदाता ठेका कंपनी द्वारा भर्ती विज्ञापन जारी कर नए कर्मचारियों को भर्ती दी जा रही है और उन्हें काम से पृथक किया जा रहा है। एक सौ दो के कर्मचारियों ने बताया कि मांगों व समस्याओं के निराकरण हेतु मांग मुख्यमंत्री, एंबुलेंस सेवा प्रदाता ठेका कंपनी सहित स्वास्थ्य विभाग एवं शासन प्रशासन के समक्ष विगत कई वर्षों से करते आ रहे हैं, लेकिन समस्याओं के निराकरण की दिशा में कोई सार्थक पहल नहीं हो सकी है। कर्मचारियों द्वारा इस वर्ष उनतीस से इकतीस मई तक काली पट्टी लगाकर कार्य किया गया। दो जून को रायपुर में एक दिवसीय धरना प्रदर्शन व नौ जून को सामूहिक अवकाश लेकर आंदोलन किया, लेकिन मांगों पर कोई विचार नहीं किया गया। इनका कहना है कि उनसे पंद्रह घंटे तक काम लिया जा रहा है, बावजूद इसके किसी प्रकार की कोई अतिरिक्त राशि नहीं दी जा रही है। एंबुलेंस में जीवन रक्षक आवश्यक उपकरण, दवाइयां एवं ऑक्सीजन की भी व्यवस्था नहीं रहती। टेंडर में उल्लेख है कि दो दशमलव पाँच लाख किलोमीटर चल जाने पर नई एंबुलेंस से सेवा का संचालन किया जाएगा, लेकिन दो दशमलव पाँच लाख किलोमीटर से अधिक गाड़ी चलने के बाद भी ये एंबुलेंस दौड़ रही है। आठ से दस हजार किलोमीटर चलने पर सर्विसिंग होना है, मगर बीस से पच्चीस हजार किलोमीटर चलने पर सर्विसिंग कराया जाता है, जिससे एंबुलेंस समय पूर्व जर्जर हो चुकी है। एंबुलेंस खराब होने पर कर्मचारियों से राशि वसूल की जाती है। कर्मचारियों को अकारण रायपुर बुलाकर परेशान किया जाता है, जिससे वे डर भय मुक्त माहौल में नौकरी करने विवश हैं। समस्याओं की जानकारी शासन प्रशासन और स्वास्थ्य विभाग को देने के बाद भी समाधान नहीं हुआ। आरोप है कि उक्त ठेका कंपनी ने एक सौ आठ संजीवनी एक्सप्रेस की गुणवत्ता और कर्मचारियों की कार्यक्षमता को प्रभावित कर दिया है। यही हाल है एक सौ दो महतारी एंबुलेंस का भी है। इस दौरान एक सौ आठ संजीवनी एंबुलेंस सेवा और एक सौ दो महतारी एंबुलेंस सेवा बाधित होने की संपूर्ण जिम्मेदारी सेवा प्रदाता ठेका कंपनी व सरकार की होगी।
महतारी एक्सप्रेस में सेवारत हैं।
कितनी गाड़ियाँ हैं ambikapur में?
ambikapur जिला में टोटल तेरह गाड़ी संचालित हैं।
एक गाड़ी कितना मरीज होता है?
एक गाड़ी आठ मरीज से लेकर चार मरीज कंटिन्यू ऐसा एवरेज रहता है। समय मिलने पर दूरी के हिसाब से।
अभी आप लोग हड़ताल पे हैं, मरीजों को बहुत दिक्कत हो रही है, क्या बात
वर्तमान में कैम कंपनी को 102 का टेंडर मिल गया। टेंडर मिलते के साथ जितने भी हम कर्मचारी थे, नया कंपनी का कहना है कि मैं आप सभी को अपने कंपनी में नियुक्त ज्वाइनिंग नहीं दूँगा, और ज्वाइनिंग भी दे रहा है तो तीस हज़ार पैसा ले रहा है। और पिछले समय हम जब भी इसमें नियुक्त हुए थे, फ्री में हम लोग नियुक्त हुए थे।
ये पैसा क्यों लिया जा रहा है?
कर रहे हैं?
दस वर्ष।
और कौन सी कंपनी में आप लोग पहले संचालन करता था?
हम लोग की वर्तमान में जो कंपनी है जी के एम आर आई कंपनी है।
ये अचानक से ये निर्णय।
हम लोग का मांग है कि जितने भी कर्मचारी हैं, जिस लोकेशन में काम कर रहे हैं, सारे लोके, लोकेशन में यथावत बने रहें और जितने भी कर्मचारी हैं, किसी भी कर्मचारी को ना निकाला जाए।
अगर आपकी मांगें पूरी नहीं होती है,
हमारी मांगें अगर पूरी नहीं होती है, हम लोग अनिश्चितकालीन आंदोलन पे जाएंगे।
कहीं शिकायत है किसी को नहीं।
हम लोग लगातार शासन के सम, सम, समक्ष हम लोग निरंतर इसकी शिकायत देते रहे कि हमारी बहुत सी मांगे हैं। दस वर्ष हो गए फिर भी से हम लोग को आज ग्यारह हज़ार की सैलरी दी जा रही है। और शासन के सम्मुख जब बीजेपी की गवर्नमेंट थी उस समय भी हम लोग लड़ाई लड़े, आज भी लड़ाई लड़ रहे हैं। शासन की सेवा में आज ठेका प्रथा चल रही है। ठेका प्रथा चलने के कारण आज हम गुलामी की अवस्था में हैं। और जो भी हम लोग का ड्यूटी होता है, आठ घंटा के बजाय बारह घंटा के ड्यूटी हो रहा है। बारह घंटा के साथ साथ हम लोग को राष्ट्रीय अवकाश में भी छुट्टी नहीं मिलता है। हम लोग कभी राखी नहीं मनाते, होली दिवाली कोई भी त्यौहार मनाते नहीं है, क्योंकि हम लोग का ड्यूटी चौबीस घंटा रहता है।
जशपुर पटना से लेकर आए थे डिलीवरी के लिए।
क्या चीज़ के लिए? हाँ फिर आज कैसे जाने की सुविधा कुछ मिली आप लोगों को?
कुछ नहीं मिला है, कोई सुविधा नहीं मिला सरकारी सुविधा।
महतारी एक्सप्रेस चलता है, कहीं कॉल किए थे?
हाँ किया था एक सौ आठ में बोला कि क्या बोलते हैं हड़ताल चल रहा है।
क्या बोले?
अच्छा।
कितना दिक्कत हो रहा है हड़ताल से?
बहुत दिक्कत हो रहा है भैया। दो एक दूसरे से पैसा उधारी करके इधर उधर करके ले जा रहे हैं गरीब आदमी। और क्या करें।
वो वो सेवा रहती तो अच्छा रहता।
अच्छा अच्छा बहुत सुविधा रहता, कुछ पैसा बच जाता खाने पीने के लिए जो भी है महतारी को खिलाते पिलाते वो पैसा से।
102 महतारी एंबुलेंस सेवा का नई सेवा प्रदाता ठेका कंपनी द्वारा जारी भर्ती विज्ञापन निरस्त किया जाए। दस वर्षों तक उक्त सेवा में कार्य करने वाले अनुभवी कर्मचारियों को उनके वर्तमान कार्यस्थल पर पुनर्रूप पदस्थापना दिया जाए और 2018 से शेष बचे कर्मचारियों का समायोजन किया जाए। पूर्व बकाया वेतन का भुगतान तुरंत किया जाए और कर्मचारियों को प्रत्येक माह के प्रथम सप्ताह में वेतन भुगतान किया जाए। 2018 से 2023 तक का वार्षिक वेतन वृद्धि का लाभ यथाशीघ्र एरियर्स के रूप में एकमुश्त भुगतान किया जाए। अतिरिक्त कार्य ओवरटाइम का भुगतान किया जाए। मुख्यमंत्री के वायदा अनुसार ठेका प्रथा से हटाया कर सरकार इस सेवा का स्वयं संचालन करे और 60 साल तक नौकरी की गारंटी दी जाए।
उनका लेटर मिला है कि 20 तारीख से 26 तारीख तक वो लोग हड़ताल पे गए हैं 102 वाले महतारी एक्सप्रेस। तो हमने अपनी प्रशासनिक व्यवस्था के तहत 108 वालों के एमडी से बात किया है और उन्होंने बोला है कि हम सहयोग करेंगे। इसके अतिरिक्त हमने सभी बीएमओ को एक एक्स्ट्रा गाड़ी करने के लिए निर्देशित कर दिया है कि वो एक गाड़ी रख लें और कोई भी जो गर्भवती महिलाएं हैं उनको आने जाने में कोई समस्या ना हो, पीओएल की उनको कहीं से भी व्यवस्था की जाएगी। देखिए, ये आज ही की घटना है, आज ही से हड़ताल पे अचानक गए हैं और अगर ऐसा है तो ये गलत है और कल से व्यवस्था सुधार आएगा।